Hello friends, welcome to my channel Deepa Kandhway. आइए आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ Tandoori Roti. घर पर ही Tandoori Roti बनाएं, खाएं और खिलाएं। नो ओवन नो tandoor, Tawa पे ही बनाएं Tandoori Roti और बिल्कुल ही होटल से बेहतर टेस्ट फील करें। तो चलें, Tandoori Roti banane k liye 2 Cup Maida ले रही हूँ। इसमें अब 2 Cup Atta मिक्स करेंगे। इसमें अब ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक, half teaspoon baking soda, half teaspoon baking powder, 2 teaspoon sugar. इसमें अब हम ऐड करेंगे 4 टेबलस्पून दही, 100 250 ग्राम दही ऐड करेंगे। इसमें अब हम 2 स्पून घी या रिफाइन ऐड करेंगे। इन सभी चीज़ों को properly मिक्स कर लेंगे। एक कटोरी में थोड़ा दूध और पानी हल्का गर्म कर लेंगे। उसी से हमें इस आटे को गूंध लेना है। गूंधे हुए आटे में हल्का हल्का घी लगाकर ढककर 2 घंटे के लिए छोड़ देंगे। आटे को अब 2 घंटे हो चुके हैं। ये बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी हो गया है। अब इसे हम आटा लगाकर इसे बेल लेंगे। आपको जिस तरह का शेप मन रोटी का बेल सकते हैं। बहुत ज़्यादा ना मोटा ना बहुत ज़्यादा पतला करना है इसे। इसके ऊपर अब हम कसूरी मेथी, चिल्ली फ्लेक्स और अजवाइन डालकर इसे हल्के हाथों से एक बार फिर बेल लेना है कि वो अच्छी तरह से स्टिकी हो जाए सारे मटेरियल्स। अब इसे हम पलट लेंगे और उसके बैक साइड में अच्छी तरह से पानी लगा लेंगे। बैक साइड में पानी लगाकर उसी तावे को पहले से गर्म कर लेंगे। अब पानी लगा हुआ साइड से हम रोटी Tawa पे डालेंगे और किनारा हल्का हल्का प्रेस कर देंगे कि वो Tawa पर अच्छी तरह से रहे। थोड़ी देर के लिए हमें रोटी सेकने के बाद अब Tawa को उल्टा करके रोटी को सेक लेंगे। फ्लेम को, गैस का फ्लेम को मीडियम कर देंगे और हर तरफ से घुमाते हुए रोटी को सेकते सेकते जाएंगे। देखिए बिल्कुल Tandoori Roti जैसा होने लगा है। अब जिधर से वो नहीं सेक पा रहा है, आप उस तरह Tawa घुमाते हुए रोटी को हर तरफ से सेकते जाइए।
हमारा Tandoori Roti सिक कर कंप्लीट है। गैस ऑफ करके हमें इसे प्लेट में निकाल लेंगे। रोटी दोनों तरफ से बिल्कुल ही सिक गया है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ रहा है। Tandoori Roti कंप्लीट है। अब इस पे हमें बटर या घी आप जो भी चाहें इस पर लगाकर इसे सर्व कर सकते हैं।